Hey guys, welcome to the session. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं current affairs के mcqs जो UPSC के लिए इम्पोर्टेंट है। UPSC का एग्ज़ाम जो आईएएस का एग्ज़ाम होने वाला है 2023 वाला, उसके लिए सेशन स्टार्ट किया जा रहा है और आज इसका पहला पार्ट हम स्टार्ट करने वाले हैं। डेली कोशिश करेंगे 10 क्वेश्चन करने की। तो आज का पहला सवाल है, वेस्ट नील वायरस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statements regarding West Nile virus. West Nile virus एक मच्छर जनित डबल स्टैंडर्ड डीएनए वायरस है। वेस्ट नील वायरस के लिए वैक्सीन उपलब्ध है। उपयुक्त कथनों में से कौन से सही है बताना है। West Nile virus is a mosquito borne double standard DNA virus. Vaccine is available for West Nile virus. Which of the statements given above is or are correct. तो वेस्ट नील वायरस अभी चर्चा में रहा था ये, इसके बारे में बताना है दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा सही है। तो इसमें ना तो पहला सही है और ना ही दूसरा, डी आंसर हो जाएगा इसका। दोनों स्टेटमेंट गलत है वेस्ट नील वायरस के बारे में। वेस्ट नील वायरस वायरस से <clears throat> संबंधित एक फ्लो फ्लेबी वायरस है जो सेंट लुइस इंसेफेलाइटिस, जापानी इंसेफेलाइटिस तथा पीत ज्वर के लिए भी जिम्मेदार होता है। ये अच्छा, इसकी जो डिटेल है यहाँ पर अच्छी दी गई है, इसको अच्छे से ध्यान से पढ़ना। यह एक मच्छर जनित सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए वायरस है, ना कि डबल स्टैंडर्ड डीएनए वायरस। अतः पहला कथन सही नहीं है। 80% संक्रमित लोगों में यह रोग स्पर्शोन्मुख होता है, यानी कि छूने से होता है। शेष 20% मामलों में वेस्ट नील फीवर या गंभीर डब्ल्यूएनबी बुखार, सिर दर्द, थकान, मतली, शरीर में दर्द, दाने और सूजन ग्रंथियों जैसे लक्षणों के साथ देखा जाता है। अभी तक डब्ल्यूएनबी के लिए कोई उपचार या वैक्सीन उपलब्ध नहीं है। वेस्ट नील वायरस यानी कि डब्ल्यूएनबी। तो दूसरा भी सही नहीं है, पहला भी सही नहीं है। अगला है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statement regarding National Tiger Conservation Authority. NTCA यानी कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी द्वारा भारत में चीतों की पुनः वापसी हेतु कार्य योजना जारी की गई थी। The action plan for introduction of cheetah in India was released by the Ministry of Environment, Forest and Climate Changes. इसके अंतर्गत अगले 5 वर्षों में नामीबिया से 50 अफ्रीकी चीतों को लाने का निर्णय लिया गया है। It has decided to bring 50 African cheetah from Namibia within the next 5 year. तो उपयुक्त कथनों में से कौन से या कौन सा सही है ये बताना है। Which of the statements given above is or are correct. जो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी एनटीसीए बाघ के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करके बताना है दोनों में से कौन सा सही है।
तो इसमें दोनों ही सही हैं। अगले पाँच साल में पचास चीता लाने हमें नामीबिया यानी अफ्रीकी देश है नामीबिया वहाँ से, और जो एनटीसीए है वो भारत में चीते की पुनः वापसी हेतु कार्य योजना जारी कर रहा है, इसने की है। दोनों सही हैं, सी आंसर हो जाएगा। भारतीय वन्यजीव संस्थान ने सात साल पहले चीता संरक्षण के लिए 260 करोड़ रुपए की लागत से पुनः पुनर्वास योजना तैयार की थी। यह विश्व की पहली अंतर महाद्वीपीय चीता स्थानांतरण परियोजना हो सकती है, यानी कि अफ्रीका महाद्वीप से एशिया महाद्वीप में। पर्यावरण मंत्रालय ने रा-, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की उन्नीसवीं बैठक में भारत में चीते की पुनः वापसी हेतु कार्य योजना जारी की थी। पहला सही है। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी एनटीसीए ने अगले पाँच वर्षों के भीतर नामीबिया से पचास अफ्रीकी चीते लाने का फैसला किया है। दूसरा भी सही है, तो आंसर हो जाएगा सी। अस्त्र मार्क फर्स्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। With reference to Astra M K first consider the following statement. Astra mark first एक दृश्य सीमा से परे सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। Astra M K first is a beyond visual range surface to air missile. Astra mark first की रेंज करीब 110 किलोमीटर है। The range of Astra M K first is around 110 kilometre. Astra mark first को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ द्वारा विकसित और डिजाइन किया गया है। Astra M K first is developed and designed by Defence Research and Development Organisation DRDO. इसमें से कौन सा है कौन से सही है ये बताना है। अस्त्र मार्क फर्स्ट के बारे में तो दूसरा और तीसरा सही है, इसमें बी आंसर हो जाएगा। इसकी रेंज 110 किलोमीटर है और डीआरडीओ ने इसको विकसित किया है। B answer second and third. Astra mark first जो है वो दृश्य सीमा से परे हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, तो पहला सही नहीं है। यो B M B V M जो मिसाइलें हैं बीस नॉटिकल मील या सैंतीस किलोमीटर की सीमा से आगे तक मार करने में सक्षम होती हैं। ए ए एम एस को एक हवाई लक्ष्य को नष्ट करने के लिए हवा में छोड़ा जाता है। अस्त्र मार्क फर्स्ट की रेंज लगभग 110 किलोमीटर है, दूसरा भी सही है और तीसरा सही है, इसको डीआरडीओ ने विकसित किया है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा है कौन से सही है? Which of the following statements जो आर करेक्ट. गोवा मुक्ति दिवस भारतीय सैन्य बलों द्वारा ब्रिटिश शासित गोवा के विलय की याद दिलाता है। The Goa Liberation Day commemorates the annexation of British rule ruled Goa by Indian military forces. Goa की आधिकारिक भाषा कोंकणी है, जो संविधान की अनुसूची आठ में सूचीबद्ध नहीं है। तो official language of Goa is Konkani which is not listed in the schedule eight of the constitution. नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। Select the correct answer using the code given below. दोनों में से बताना है कौन सा सही है, तो इसमें न तो पहला सही है न दूसरा, डी आंसर हो जाएगा इसका।
गोवा मुक्ति दिवस भारतीय सैन्य बलों द्वारा पुर्तगाली शासित गोवा के विलय की याद दिलाता है। इस दिन भारत की भी यूरोपीय शासन से पूरी तरह मुक्त हो गया था। पहला सही नहीं है। संविधान की आठवीं अनुसूची में निम्नलिखित बाईस भाषाएँ शामिल हैं, जिसमें गोवा की भाषा भी, कोंकणी मतलब वो भी शामिल है। तो बाईस भाषाएँ हैं असमिया, बांग्ला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली और डोगरी। इनको याद कर लेना, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। सतत शहर एकीकृत दृष्टिकोण पायलट परियोजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। With reference to the sustainable cities integrated approach pilot project, consider the following statements. शहरी स्थिरता मूल्यांकन फ्रेमवर्क को सतत शहर एकीकृत दृष्टिकोण पायलट परियोजना के तहत विकसित किया गया है। The urban sustainability sustainability assessment framework developed under the sustainable cities integrated approach pilot project. इसे वैश्विक पर्यावरण सुविधा के माध्यम से वित्त पोषित किया जा रहा है। It is being funded through global environment facilities या G E F six. Which of the statements given above is or are correct? इनमें से कौन से स्टेटमेंट सही है ये बताना है। दोनों सही हैं इसमें, सी आंसर हो जाएगा इसका, फर्स्ट एंड सेकंड। शहरी स्थिरता मूल्यांकन फ्रेमवर्क को सतत शहर एकीकरण दृष्टिकोण पायलट परियोजना के तहत विकसित किया गया है, जिसे संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन और यूएन हैबिटेट द्वारा कार्यान्वित किया गया है। पहला सही है। इस परियोजना को भारतीय शहरों की कार्बन पृथक्करण क्षमता का अनुमान लगाने के लिए वैश्विक पर्यावरण सुविधा से धन प्राप्त हुआ है। दूसरा भी सही है, पहला भी सही, दूसरा भी सही। ई ट्रांसमिशन मोराटोरियम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statements regarding e transmission moratorium. विश्व व्यापार संगठन के सदस्य ई ट्रांसमिशन पर सदस्य देशों पर सीमा शुल्क नहीं लगाते हैं। विश्व व्यापार संगठन के बारहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन में भारत ई ट्रांसमिशन पर सीमा शुल्क पर ज, ज, रोक जारी रखने के लिए पक्ष में है। W T O members do not impose custom duties on members nations on e transmission. At the twelfth ministerial conference या M C twelve of the W T O, India is the in, is in favour of the continuation of a moratorium on customs duties on e-transmission. Which of the statements given above is or are not correct? इसमें नॉट करेक्ट बताना है, कौन सा सही नहीं है।
ई ट्रांसमिशन मोराटोरियम के बारे में कौन सा सही नहीं है ये बताना है। इसमें दूसरा सही नहीं है, पहला सही है। विश्व व्यापार संगठन के सदस्य ई ट्रांसमिशन पर सदस्य देशों पर सीमा शुल्क नहीं लगाते हैं। इसकी डिटेल पढ़ लेना है, काफ़ी लंबी है, इसमें कुछ चीज़ें आपको मिल जाएंगी। लिक्विड नैनो यूरिया के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statements regarding liquid nano urea. यह एक स्वदेशी रूप से विकसित यूरिया है जिसे भारतीय किसान उर्वरक सहकारी लिमिटेड यानी इफ्को द्वारा पेश किया गया है। It is an indigenously developed urea introduced by the Indian Farmers Fertilizer Cooperative Limited यानी इफ्को। लिक्विड नैनो यूरिया की दक्षता पारंपरिक यूरिया की तुलना में कम होती है। The efficiency of liquid nano urea is lower than the conventional urea. Bharat का पहला लिक्विड नैनो यूरिया संयंत्र मध्य प्रदेश के विजयपुर में स्थित है। India's first liquid nano urea plant is located at Vijaypur, Madhya Pradesh. इसमें से सही बताना है कौन से हैं, करेक्ट आंसर देना है। इसमें केवल फर्स्ट वाला सही है। एक, यह एक स्वदेशी रूप से विकसित यूरिया है जिसे भारतीय किसान उर्वरक सहकारी लिमिटेड द्वारा यानी कि इफ्को द्वारा पेश किया गया है। ये इसकी जो दक्षता है वो वैसे वाले यूरिया से ज़्यादा होती है, पारंपरिक यूरिया से, तो दूसरा गलत हो जाएगा और तीसरा भी गलत है। ये गुजरात के कलोल में पहली भारतीय तरल नैनो यूरिया, यूरिया संयंत्र का उद्घाटन किया, न कि बीजापुर मध्य प्रदेश में। ये 25% लगभग ज़्यादा दक्ष होता है उससे। मुक्त व्यापार समझौते के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statements regarding the free trade agreement. इसका उद्देश्य दो देशों के बीच व्यापार पर सीमा शुल्क बाधाओं को कम करना है, लेकिन समाप्त करना नहीं है। It aims to reduce but not eliminate custom traffic barriers on substantial trade between two countries. वस्तुओं और सेवाओं के अलावा एफटीए में बौद्धिक संपदा अधिकार भी शामिल है। Besides goods and service, FTAs also cover intellectual property rights. इसमें से बताना है कौन से सही नहीं है, नॉट करेक्ट बताना है। मुक्त व्यापार समझौता यानी एफटीए के बारे में कौन सा सही नहीं है। तो पहला सही नहीं है इसमें, दूसरा सही है। वस्तुओं और सेवाओं के अलावा एफटीए में बौद्धिक संपदा अधिकार भी शामिल हैं। हाल ही में अब्राहम अकॉर्ड्स पर चर्चा में था, यह निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? Recently the Abraham Accords terms was in the news, it is related to which of the following? Uzbekistan और रूस के बीच युद्ध विराम समझौता, Ceasefire agreement between Uzbekistan and Russia, IMF द्वारा किए गए मौद्रिक नीति उपाय, the the monetary policy measures taken by the IMF, Israel और चार इस्लामी देशों के बीच संबंधों का सामान्यकरण, normalisation of relations between Israel and four Islamic countries, मध्य एशिया देशों के साथ तालिबान सरकार द्वारा हस्ताक्षरित व्यापार समझौता, the trade deal signed by the Taliban government with Central Asian countries. तो अब्राहम अकॉर्ड जो पद है ये चर्चा में था और ये किससे संबंधित है ये बताना है। तो जो इजराइल ने चार देशों से मुस्लिम देशों से संबंधों को सामान्य किया है उससे संबंधित था ये Abraham accords. Abraham accord Israel और अरब देशों के बीच पिछले 26 वर्षों में पहला शांति समझौता है। गौरतलब है कि इससे पहले उन्नीस सौ चौरानवे में इजराइल और जॉर्डन के बीच शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। अमेरिकी राष्ट्रपति के अनुसार यह समझौता पूरे अरब क्षेत्र में व्यापक शांति स्थापना के लिए एक नींव का काम करेगा। हालांकि इस समझौते में इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष के संदर्भ में कोई बात नहीं की गई। ध्यातव्य है कि 13 अगस्त 2020 को इजराइल यूएई शांति समझौते की घोषणा के बाद 11 सितंबर को बहरीन इजराइल समझौते की घोषणा की गई है। अमेरिकी राष्ट्रपति ने अन्य अरब देशों के भी इस समझौते में शामिल होने के संकेत दिए हैं। सी आंसर है इसका। नदी प्रणाली अस्थिरता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? Which of the following statements is are correct with reference to river evolution? यह समशीतोष्ण क्षेत्रों की नदियों से संबंधित एक विशिष्ट घटना है। ऐसी घटना एक दशक या एक सदी में एक बार या उससे भी कम में कम बार होती है। इसमें से सही आंसर चुनना है। पहला और दूसरा में से कौन सा सही है? It is a typical feature associated with the associated with the rivers of temperature origin. It occurs less frequently, only once a decades और और सेंचुरी। नदी प्रणाली अस्थिरता दूसरा सही है इसमें। ऐसी घटना दशक या एक सदी में एक बार होती है, उससे भी कम बार होती है। दूसरा सही है, यानी कि बी आंसर हो जाएगा। तो इसके लिए आज का इतने रखेंगे, बाकी डेली वीडियो में आते रहेंगे आपके लिए दस क्वेश्चन। उम्मीद है आपको ये पसंद आएंगे और बाकी क्वेश्चन हम आपको कल वाली और नेक्स्ट वीडियो में से लेके आएंगे। तो चलिए आज के लिए इतने रखेंगे, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।